नमस्कार, आप देख रहे हैं DNX TV. मैं हूं निशा। बात करेंगे बड़ी खबर में कौन सी खबर रही सुर्खियों में। सरोज पांडे ने मुख्यमंत्री भूपेश बघेल को भेजी राखी, प्रदेश के लिए मांगा तोहफा, पत्र में लिखा आपके उपहार का इंतजार कर रही हूं। भाजपा सांसद एवं राष्ट्रीय महासचिव सरोज पांडे ने सीएम भूपेश बघेल को राखी भेजकर उनका पूर्ण शराबबंदी का वादा याद दिलाया है। उन्होंने लॉकडाउन के बाद शराब की दुकानें दोबारा खुलने से महिलाओं पर हिंसा की बात कही है। सरोज पांडे ने सीएम से इस रक्षाबंधन पर बहनों को उपहार स्वरूप शराब को राज्य से पूरी तरह प्रतिबंधित करने की मांग की है। वहीं दूसरी तरफ भाजपा सांसद सरोज पांडे की मुख्यमंत्री भूपेश बघेल को राखी और भेजे गए पत्र पर राजनीतिक गलियारों में खूब चर्चा है। कांग्रेस इसे लेकर खूब चटकारे भी ले रही है और भाजपा पर निशाना साधते हुए सांसद सरोज पांडे को धन्यवाद भी दे रही है। कांग्रेस प्रवक्ता आरपी सिंह ने कहा है कि सरोज पांडे ने भाजपा शासित किसी भी राज्य के मुख्यमंत्री से ज्यादा छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल पर भरोसा जताया है। पार्टी आश्वस्त करती है कि जनता से जो भी वादे किए गए हैं वे पूरे जरूर किए जाएंगे। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने ट्वीट कर जवाब दिया, बहन सरोज पांडे जी, आज आपका भाई भूपेश आपसे वादा करता है कि छत्तीसगढ़ में पूर्ण शराबबंदी होकर रहेगी। हम सब इसकी तैयारी में लगे हैं। साथ ही आपका आभार इसलिए कि आपने आज पुनः प्रदेश के सामने ला दिया है कि आपके भाई ने 15 साल तक आपके वादे को तोड़ा, आपकी बात नहीं मानी। क्वारंटाइन सेंटर में रह रहे युवक ने लगाई फांसी। छत्तीसगढ़ राज्य के कवर्धा जिले में मिडिल स्कूल दमगढ़ स्थित क्वारंटाइन सेंटर में रह रहे युवक ने फांसी लगाकर खुदकुशी कर ली। आपको बता दें कि मृतक युवक 11 जुलाई को महाराष्ट्र के सांगली से आया था। युवक को स्कूल में क्वारंटाइन किया गया था, लेकिन पिता के जाते ही युवक ने सेंटर में खुदकुशी कर ली। खुदकुशी करने का कारण अभी पता नहीं चल पाया है। पुलिस मामले की जांच में जुटी हुई है। बिलासपुर में युवकों की गुंडागर्दी, लोगों को चाकू दिखाकर गाड़ियों में की तोड़फोड़। बिलासपुर के सरकंडा इलाके में युवकों की गुंडागर्दी सामने आई है। बदमाश चाकू लेकर लोगों को धमकाते नजर आए हैं। घर के बाहर खड़ी गाड़ियों में जमकर तोड़फोड़ की गई। इस पूरी घटना का वीडियो अब सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। वीडियो वायरल होने के बाद हरकत में आई पुलिस ने 5 लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। 6 लोगों के खिलाफ केस दर्ज भी किया गया है। सैकड़ों ग्रामीणों ने किया सीएमओ का घेराव, लड़कियां लाकर आवास में अय्याशी करने का लगाया आरोप।
जिले के नवागढ़ सीएमओ के निवास का सैकड़ों ग्रामीणों ने बुधवार देर रात घेराव किया है। बताया जा रहा है कि ग्रामीणों ने सीएमओ पर आरोप लगाया है कि वे अपने आवास पर लड़कियां लाकर अय्याशी करते हैं। इसी बात से नाराज ग्रामीणों ने बुधवार रात उनके आवास का घेराव कर दिया। मामले की जानकारी मिलने के बाद मौके पर पहुंची पुलिस की टीम ने ग्रामीणों को समझाइश देकर शांत करवाने की कोशिश की। मिली जानकारी के अनुसार यमन देवांगन बेमेतरा के नवागढ़ में सीएमओ के तौर पर पदस्थ है। 10 साल की बच्ची के साथ किया दुष्कर्म, आरोपी गिरफ्तार। राजधानी के मोवा थाना इलाके में 10 साल की बच्ची के साथ दुष्कर्म का मामला सामने आया, जिसमें पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। रायपुर के पुरानी बस्ती मोवा इलाके के एक युवक ने पड़ोस में रहने वाली 10 साल की मासूम को हवस का शिकार बनाया। मामले में फिलहाल आरोपी युवक को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है और आगे की कार्यवाही कर रही है। 112 कर्मचारी की रिपोर्ट आई पॉजिटिव, आरंग थाना सील। आरंग पुलिस थाना में पदस्थ डायल 112 के 5 कर्मचारियों और उनके परिवार के 4 लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद थाने को सील कर दिया गया है। मिली जानकारी के मुताबिक डायल 112 में तैनात एक पुलिसकर्मी का स्वास्थ्य खराब होने पर आरंग के सरकारी अस्पताल में रैपिड किट में कोरोना टेस्ट कराया गया था। 4 लाख का गोबर खरीदा और विज्ञापन में खर्च किए करोड़ों। गोधन न्याय योजना पर पूर्व सीएम रमन सिंह का तंज। छत्तीसगढ़ के पूर्व सीएम रमन सिंह ने ट्वीट कर गोधन न्याय योजना पर निशाना साधा है। रमन सिंह ने ट्वीट कर लिखा है कि मुख्यमंत्री का अविश्वसनीय, अकल्पनीय आर्थिक प्रबंधन देखिए, एक दिन में 2000 क्विंटल मतलब सिर्फ 4 लाख का गोबर खरीदा, लेकिन उसके विज्ञापन और प्रचार प्रसार में करोड़ों रुपए खर्च कर दिए। रमन सिंह ने आगे तंज कसते हुए कहा कि इस योजना का नाम प्रसार प्रसार न्याय योजना ज़्यादा उचित लग रहा है। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने हरेली के दिन सरकार की महत्वाकांक्षी गोधन न्याय योजना की शुरुआत की थी। इस योजना के तहत पहले दिन 2000 क्विंटल का गोबर खरीदा गया था। ये गोबर दो रुपये प्रति किलो के हिसाब से खरीदा गया था। कोरोना के मामले में जबरदस्त उछाल, 24 घंटे में 45,000 नए केस, ग्यारह सौ उनतीस लोगों की मौत। देश में कोरोना हर रोज नए रिकॉर्ड बना रहा है। पिछले 24 घंटों में कोरोना के 45,720 नए मामले सामने आए हैं और ग्यारह सौ उनतीस लोगों की मौत हो गई है। एक दिन सामने आने वाले केस और मौत का यह रिकॉर्ड है। स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक अब देश में कोरोना मरीजों की संख्या बारह लाख अड़तीस हजार तीन सौ पैंतीस हो गई है। मंत्री अरविंद भदौरिया को हुआ कोरोना, कल ही कैबिनेट बैठक में हुए थे शामिल। देश में कोरोना वायरस के मामलों में लगातार वृद्धि हो रही है। इसी बीच शिवराज सिंह चौहान के कैबिनेट मंत्री अरविंद भदौरिया covid19 से संक्रमित पाए गए हैं। मंत्री ने बुधवार को हुई कैबिनेट बैठक में हिस्सा लिया था और वे लालजी टंडन के अंतिम संस्कार में भी शामिल हुए थे। उन्हें भोपाल के एक अस्पताल में भर्ती कराया गया है। जानकारी के अनुसार उनमें कोरोना वायरस के संक्रमण को कोई लक्षण नहीं है।
लेकिन उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। अब उनके संपर्क में आने वाले सभी लोगों को एहतियातन क्वारंटाइन में रहने के लिए कहा गया है और सभी की कोरोना जांच की जाएगी। लॉकडाउन में हिमेश रेशमिया ने तैयार किए 300 नए गाने, जल्द होंगे रिलीज। बॉलीवुड म्यूजिक कंपोजर और सिंगर हिमेश रेशमिया आज अपना सैंतालीसवां जन्मदिन सेलिब्रेट कर रहे हैं। गुजरात में जन्मे हिमेश हिंदी फिल्म इंडस्ट्री के पहले ऐसे सिंगर हैं जिन्हें उनके पहले डेब्यू गाने के लिए Filmfare best debut singer award से नवाजा गया था। हिमेश अपने गानों के चलते खूब चर्चा में रहते हैं। उन्होंने बॉलीवुड में कई फिल्मों में सुपरहिट म्यूजिक दिया है, जो काफ़ी हिट साबित हुआ है। हिमेश ने हाल ही में म्यूजिक कंपोजर राजेश रोशन के M X player times of music के साथ हाथ मिलाया है और वे अपने एक बड़े प्रोजेक्ट को लेकर चर्चा में हैं। आज की बड़ी खबरों में इतना ही। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमारे आने वाले वीडियो की अगली नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करिए।